नमस्कार, मैं विष्णु शर्मा आप सभी का आपके ही अपने चैनल vishnu a.t.p में हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज हम translation करने वाले हैं एक आर्टिकल का। जी हाँ, यहाँ पे story नहीं होने वाली कि story में पास्ट टेंस का आपको प्रैक्टिस होता था और इस प्रकार से मैं आप लोग के लिए प्रेजेंट टेंस के भी बहुत सारे आर्टिकल्स भी लेके आऊँगा ताकि आपका प्रेजेंट टेंस की भी यहाँ पे अच्छे तरीके से प्रैक्टिस हो सके अनुवाद करने का, translation का। तो यहाँ पे आज जो आर्टिकल है वो है अ मसाई होम। मसाई होम यानी मसाई क्या है, एक ये जनजाति है जो कि पूर्वी अफ्रीका में पाई जाती है। तो इनका घर कैसे होता है, किससे बनाया जाता है, क्या है, कैसे है, ये सभी हम english में यहाँ पे पढ़ने वाले हैं, साथ ही साथ translation करने वाले हैं। और इसका एक बार आप अच्छे से समझ लीजिए, हर एक वर्ड्स का मीनिंग वगैरह समझ लीजिए, कहाँ पे कौन सा टेंस का यूज़ हुआ है, कहाँ पे ग्रामेटिकल पोर्शन अच्छे से समझ लीजिए। उसके बाद नीचे मैं लिंक दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में, तो मेरी जो साइट अभी भी लॉन्च हुई है vishnuatp.com, वहाँ पे आप जा सकते हैं। जैसे ही लिंक क्लिक करेंगे वहाँ पहुँच जाएंगे और आप इसका अनुवाद वहाँ पे भी देख सकते हैं। लेकिन सबसे पहले ये जरूरी कि यहाँ पे आप समझ जाइए, क्योंकि यदि नहीं समझे ना, वहाँ पे जाएंगे केवल translation किया वहाँ पे तो आपको कुछ समझ नहीं आने वाला है। लेकिन यहाँ से यदि आप वहाँ पे जाएंगे, फिर आप अपने से प्रैक्टिस कीजिए, जो अभी आप सीखे ना वहाँ पे जाके प्रैक्टिस करिएगा कि सर ने ऐसे ऐसे सिखाया था, फिर आप प्रैक्टिस करके देखिए, अपने मन से translation कीजिए, जो हिंदी वाला पार्ट है उसे ना देखिए, english वाले बस को देखिए और translation करने की कोशिश कीजिए। देखिए आपको याद होता है कि नहीं, यानी आपका डबल डबल प्रैक्टिस होने वाला और बहुत अच्छे तरीके से आपको याद होने वाला है, बहुत ही अच्छा तरीका है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का जो आर्टिकल है जिसका मैंने आपको बताया था, इसका टाइटल है अ मसाई होम, यानी मसाई का घर कैसे होता है, एक मसाई घर कैसे होता है। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहला लाइन देखते हैं, मसाई इज अ ट्राइब। मसाई, अब इज लिखा है तो आप बताइए प्रेजेंट टेंस है कि पास्ट टेंस है, मैं हर बार आपको बताता हूँ। यदि इज लिखा है तो आप देखते ही समझ जाइए कि ये वाला जो सेंटेंस होने वाला प्रेजेंट टेंस में होने वाला है। ठीक है, वॉज वर वगैरह होता। और दूसरा आपको पता है प्रेजेंट में क्या क्या हेल्पिंग वर्ब लगते हैं, पास्ट में आपको बता चुका हूँ। तो ये प्रेजेंट का है। तो मसाई इज, मसाई है, इसका मतलब होता है क्या है, अ ट्राइब, अ यानी एक, ट्राइब यानी होता है जनजाति, मसाई एक जनजाति है। दैट, दैट यानी होता है जो, लिव्स जो रहते हैं। अब देखिए लिव्स, तो लिव में एस या ई एस कब जुड़ता है, ये होता है आपका प्रेजेंट जो इंडिफिनिट टेंस जिसे हम कहते हैं, प्रेजेंट सिंपल टेंस भी कहते हैं, जहाँ पे क्या पहचान होता है, ता है, ती है। और यदि english में आपको जानना है तो कोई भी वर्ब में एस या ई एस जुड़ा हुआ होता है तो यही उसकी पहचान होती है। ठीक है, तो Masai is a tribe that lives, जो रहते हैं, ता है, ती है, ते है, इसका पहचान होता है, जो रहते हैं इन, इन यानी में, ईस्ट अफ्रीका, ईस्ट यानी होता है पूर्व दिशा। ठीक है, जिसे हम पूर्वी अफ्रीका बोलेंगे। देखिए चार दिशाएं होते हैं, ईस्ट यानी पूर्व, वेस्ट यानी पश्चिम, उसका नॉर्थ उत्तर और साउथ यानी दक्षिण। साउथ इंडियन मूवीज बोलते हैं, दक्षिण भारतीय मूवीज वही है साउथ। तो ये क्लियर हो गया आपको, ईस्ट वेस्ट साउथ और नॉर्थ। अब यहाँ पे आप देखेंगे कि ये लाइन क्लियर हो गया। Masai is a tribe, Masai एक जनजाति है जो लिव्स रहती है इन ईस्ट अफ्रीका, पूर्वी अफ्रीका में। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया। उसके बाद देखते हैं द मसाइस लाइक, मसाइस यानी एक से ज़्यादा मसाई है तो उसे मसाइस बोल रहे हैं। मसाइस लाइक तो मसाई पसंद करते हैं, क्या पसंद करते हैं? टू लिव यानी रहना, टू लिव यानी रहना पसंद करते हैं in small traditional house. Traditional, traditional का मतलब क्या होता है, जिसे हम बोलते हैं पारंपरिक, यानी पुरानी पद्धति की जो अपने परंपरा में जो चलती आ रही उस प्रकार के घर में रहते हैं। स्मॉल ट्रेडिशनल यानी छोटे पारंपरिक हाउसेस यानी घरों में रहना पसंद करते हैं, लाइक यानी पसंद करना। ऑन द, ऑन यानी पर, अब कौन घर कहाँ पे होता है उसे भी देख लीजिए। On the grass land, grass land, grass यानी होता है घास, लैंड यानी भूमि, यानी हरा भरा जिसे हम बोल सकते हैं ना, हरा भरा भूमि, उसे हम ग्रास लैंड कहते हैं, यानी हरी भरी भूमि। प्लेन्स, अब प्लेन्स यानी क्या होता है, प्लेन, प्लेन जगह यानी समतल जगह, समतल जगह यानी क्या होता है, मैदान, मैदानों को हम प्लेन्स भी कहते हैं। ठीक है, वो उड़ने वाला प्लेन नहीं, उसका स्पेलिंग अलग होता है, P L A N E plane, वो प्लेन जो है हवाई जहाज मतलब जहाज को बोलते हैं। और ये जो प्लेन से लिखा है इसका मतलब समतल, सपाट, प्लेन जगह यार बहुत सपाट है, उसे मैदानी भाग भी बोलते हैं, तो इसे मैदान भी कहा जाता है। ठीक है, ऑन द ग्रासलैंड प्लेन्स यानी कि हरी भरी मैदानों में, नियर यानी पास, किसके पास, देयर कैटल, देयर यानी उनके, कैटल, कैटल यानी होते हैं जिसे हम बोलते हैं पशु, कैटल यानी क्या होता है, जो उनके पशु होते हैं उसे हम बोलते हैं कैटल। ठीक है, तो अपने जो उनके जो पशु होते हैं, मवेशी जो होते हैं, और या फिर अपने पशुओं के पास, या फिर देयर फील्ड्स, देयर यानी उनके फील्ड्स यानी यहाँ जो फील्ड्स है उसका मतलब खेत होता है। अब एस लगाना है, बहुवचन है, बहुत सारे खेत, तो हम इसे खेतों बोल सकते हैं। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब एक एक चीज़ आपको समझ आ गया कि उन्हें क्या होता है, छोटे पारंपरिक घर में रहना पसंद करते हैं, जो कि हरे भरे मैदानों, जो किसके पास होते हैं, near this near their cattle यानी अपने मवेशियों के पास, या फिर और यानी या अपने खेतों के पास होता है। वैसे घरों में रहना पसंद करते हैं जो अपने जीव मतलब जानवरों और खेतों के पास हो, क्योंकि भी उन्हें आसानी होती है उन्हें देखने में, खेतों को भी रक्षा करने में, इसलिए पास में बनाते हैं। The Maasai women, the Maasai यानी मसाई विमेन, अब इसे वुमेन ऐसे नहीं पढ़ेंगे, देखिए वुमेन, वुमेन भी नहीं पढ़ते, इसे वुमन पढ़ते हैं। कब पढ़ते हैं, W O M A N, ठीक है, उसे हम वुमन पढ़ते हैं। इस प्रकार से W O M A N, ये जो वुमन अगर लिखा होगा ना, ए एन यदि लिखा है तो ये मान के चलिए एक औरत के बारे में बात हो रही है। कितने औरत के बारे में, एक, केवल एक औरत के बारे में बात हो रही है, तो वुमन यानी होता है एक औरत। लेकिन यहाँ पे वुमेन, इसे हम वुमेन भी नहीं पढ़ते, वीमेन पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं? वीमेन। तो आप इसे वुमेन या वुमेन ऐसे नहीं पढ़ते, वीमेन, वीमेन। अब यहाँ पे देखिए ओ लिखा हुआ है लेकिन इसका उच्चारण ई से करते हैं, कुछ डिफरेंट है, दोनों में अलग है। इससे आपको क्या पता चल रहा है, वीमेन यानी क्या होता है, एक से ज़्यादा औरत, यानी जो ग्रुप होता है औरतों के समूह के बारे में बात हो रहा है तो उसे हम वीमेन कहते हैं। दोनों में अंतर समझ आ गया। ए एन लिखा हुआ है, मैन जैसे लिखा है वुमेन, तो ये वुमन होता है, इसका मतलब औरत, और वीमेन यानी औरतों, ठीक है। तो मसाई जो औरतें होती है, बिल्ड यानी बनाती है, बिल्ड यानी बनाते हैं, देयर ओन होम्स, देयर यानी उनके, ओन यानी खुद के, होम्स यानी घरों को, यानी मसाई, मसाई की जो औरतें हैं वो अपने घर को खुद ही बनाती हैं, ठीक है। अब क्लियर हो गया, बिल्ड यानी होता है बनाना। अब यहाँ पे देखिए, अब ये भी आपका वही है बिल्ड। अब एस या ई एस जरूरी नहीं कि हर जगह एस या ई एस लगे, कहाँ कहाँ पर एस या ई एस लगता है, कहाँ पे नहीं लगता है, आपको पूरा मैंने टेंस में बताया हुआ है। तो आप टेंस में आप जब जाएंगे मेरे आर्टिकल में, जो मेरे वेबसाइट में, वहाँ पे भी मैं बना के रखा हूँ, वहाँ भी आपको पता चलेगा एस या ई एस किस में लगता है किस में नहीं। यहाँ तक क्लियर हो गया। The Maasai women, women build their own homes, Maasai महिलाएं अपने घर खुद बनाती है, बनाती हैं, ता है, ती है, ती है, ते हैं। फर्स्ट, फर्स्ट यानी सबसे पहले, they draw the shape, they draw यानी वे ड्रॉ करती है, ड्रॉ करना यानी ऐसे बनाना, ड्रॉ करना यानी क्या होता है, चित्रकारी बोलते हैं ना, उसे हम ड्रॉ करना बोलते हैं, चित्र बनाना। तो सबसे पहले वो क्या करती है, ड्रॉ करती है, आ, मतलब आकार बनाते हैं, ड्रॉ करना। द शेप, शेप यानी आकार बनाना, तो आकार कौन से शेप में, ऑफ द हाउस यानी घर के आकार का ड्रॉ करते हैं, ड्राइंग बनाते हैं, चित्र बनाते हैं। अ रेक्टेंगल, रेक्टेंगल यानी क्या होगा, रेक्टेंगल यानी होता है आयताकार, ठीक है। तो रेक्टेंगल आयताकार किसे बोलते हैं, देखिए जिसकी आमने सामने की भुजा ये बराबर होती है, ये हो गया ये, इसे हम आयताकार बोलते हैं, लेकिन इसे हम स्क्वायर बोलते हैं। जो चारों भुजाएं बराबर होती है ना, चारों जो ये बराबर होती है इसे स्क्वायर कहते हैं। मैं उतना बराबर नहीं बना पाया, लेकिन चौकोर जिसे बोलते हैं ना वो हो गया। चार कोना तो इसमें भी है, लेकिन ये स्क्वायर और ये जो होता है आयताकार, ठीक है, वर्गाकार आयताकार ऐसे हिंदी में बोलते हैं, english में रेक्टेंगल और स्क्वायर होता है। तो इस शेप में वो क्या करते हैं, अपने घर का जो आकार है उसे ड्रॉ करते हैं, बनाते हैं। ऑन द ग्राउंड, कहाँ पर बनाते हैं, ऑन यानी पर, द ग्राउंड, ग्राउंड यानी होता है जमीन पर बनाते हैं, जमीन पर ड्रॉ करते हैं। ऐसे नहीं कि पेपर पेंसिल लाकर ड्रॉ कर रहे हैं, ऐसे ही वो जमीन पे पहले बना लेते हैं आयताकार में। उसके बाद क्या करते हैं, देखिए, they make, sorry they make, make यानी बनाना, वे बनाते हैं, मेक यानी बनाना, वे बनाते हैं अ फ्रेम, एक फ्रेम बनाते हैं। फ्रेम यानी होता है ढांचा बनाना, उसे फ्रेम कहा जाता है। बाय, बाय यानी द्वारा, किसके द्वारा बनाते हैं, वीविंग, वीविंग यानी क्या होता है, बुनना, एक दूसरे के ऊपर ऐसे ऐसे बुनाई करते हैं उसे वीविंग कहते हैं, ठीक है। टुगेदर यानी एक दूसरे एक साथ को टुगेदर बोलते हैं, यानी एक दूसरे से उसे टुगेदर बोलते हैं। वीविंग टुगेदर एक दूसरे के साथ एक साथ बुनकर, ब्रांचेस किसी से बुनते हैं, ब्रांचेस, ब्रांचेस यानी क्या होता है, शाखाओं को, पेड़ के शाखाओं को बुनते हैं। एंड ट्विग्स, ट्विग्स यानी होता है टहनियाँ, शाखा थोड़ी मोटी होती है और ट्विग्स पतली पतली शाखाओं को, टहनियों को ट्विग्स कहा जाता है। क्लियर हो गया। तो अपना घर बनाती है, पहले फ्रेम बनाती है, किससे फ्रेम बनाती है, आ, शाखाओं को और वो टहनियों को एक साथ ऐसे बुन के पहले ढांचा तैयार करते हैं। देन फिर या फिर तब, दे पैक, वे पैक, पैक करना है यानी क्या होता है, भर देना, पैक करना यानी होता है भर देना, उसे पैकिंग बोलते हैं, ठीक है, भरते हैं उसे पैक करना बोलते हैं। ग्रास, ग्रास यानी घास उसमें भर देते हैं। एंड डंग, डंग क्या होता है, गोबर, यानी मवेशियों के जो लीद होती है उसे डंग कहा जाता है। और गोबर ओवर द आउटसाइड, ओवर यानी आउटसाइड यानी बाहरी सतह को आउटसाइड बोलते हैं, बाहर के भाग को घास और, ए, सॉरी ये जो घास होता है और गोबर से अच्छे से लिपाई कर देते हैं। To keep the building dry, to keep यानी रखने के लिए को टू कीप बोलते हैं, रखने के लिए द बिल्डिंग ड्राई, बिल्डिंग यानी वही भवन को, उसे भवन, घर, बिल्डिंग, ड्राई यानी सूखा, यानी जो उसका भवन है, बिल्डिंग है, जो घर है, उसे सूखा रखने के लिए घास और वो जो गोबर होता है उससे अच्छे तरीके से क्या कर देते हैं, कवर कर देते हैं, ढक देते हैं। दिस इज नेसेसरी, यह आवश्यक है। देखिए यहाँ पे प्रेजेंट टेंस वाला ही पूरा चल रहा है, बहुत सारा पूरा प्रेजेंट टेंस में आपको ज़्यादातर मिलेगा, तो ये अच्छी प्रैक्टिस है। दिस इज नेसेसरी, ये आवश्यक है, नेसेसरी यानी ज़रूरत है, आवश्यक, उसे नेसेसरी बोलते हैं। ये आवश्यक है बिकॉज, बिकॉज यानी क्योंकि, the weather is moist, weather यानी मौसम, क्या होता है, इज यानी है, मॉइस्ट, मॉइस्ट यानी क्या होता है, नमी, ठीक है, मॉइस्ट यानी बोलते हैं ना मॉइस्चराइजर, नमी युक्त उसे मॉइस्ट कहते हैं, मॉइस्ट। तो मौसम क्या है, नमी होती है मौसम में, वहाँ का जो मौसम होता है नमी होता है, यानी हल्का हल्का ऐसे पसीना पसीना, पानी पानी, हल्का हल्का उसे मॉइस्ट कहते हैं, एकदम सूखा नहीं होता, इसलिए ज़रूरी है कि सूखा रखने के लिए ऐसे करें। अब उसके बाद देखिए, बस छोटा सा है, इसे डिटेल में बता रहा हूँ आपको। उसके बाद देखते हैं, there is just one room, there is just one room, केवल एक कमरा होता है, ठीक है। देयर इज यानी वहाँ केवल एक कमरा होता है, इनसाइड यानी अंदर वहाँ केवल एक कमरा होता है। अब यहाँ पे कोई सब्जेक्ट नहीं है इसलिए देयर का यूज़ किया जाता है। जहाँ पे कोई सब्जेक्ट नहीं होता लेकिन हमें वाक्य को पूरा करना है तो देयर या इट इसका यूज़ करते हैं, तो यहाँ पे देयर का यूज़ करते हैं। There is just one room inside, तो केवल एक कमरा होता है। क्या होता है, मसाई के घर में केवल एक कमरा होता है। अ मसाई हाउस यानी एक मसाई के घर में एक कमरा होता है। ऑलमोस्ट और लगभग ऑलमोस्ट यानी लगभग सिक्स पीपल छः लोग स्लीप टुगेदर, टुगेदर यानी एक साथ, स्लीप यानी सोना, तो लगभग छः लोग एक साथ सो सकते हैं। In one large bed, in यानी में, वन लार्ज एक बड़ा, लार्ज यानी बड़ा, बेड यानी बिस्तर, जिसे हम पलंग भी बोल देते हैं, तो एक बड़े बिस्तर पर छः लोग सो सकते हैं। और मेड ऑफ लार्ज ब्रांचेस, अब वो जो बेड किससे बना हुआ है देखिए, मेड यानी बना हुआ है, जो बनता है, ऑफ लार्ज यानी बड़े, ब्रांचेस यानी शाखाओं से, कवर्ड जो ढका होता है, कवर्ड यानी जो ढका होता है, विथ हाइड, विथ यानी से, किससे ढका होता है, हाइड। अब हाइड यानी छिपना भी होता है, लेकिन यहाँ पे हाइड का एक मतलब और होता है, मैंने लिखा हुआ हो, पशु की खाल, पशु खाल, पशु का चमड़ा, उसे भी हाइड कहा जाता है, ठीक है। तो ये जो स-, जो बेड है वो किससे बना रहता है, बड़े बड़े जो शाखाओं से, और उसके बाद उसे ऊपर से पशु के चमड़े से अच्छे से ढक देते हैं। जैसे पलंग में हम यहाँ पे रस्सी वगैरह लगाते हैं ना, ऐसे तार वगैरह, तो वहाँ पे वो लोग क्या लगाते हैं, पशु की खाल लगाते हैं और पलंग बना लेते हैं, बड़ा सा पलंग। फिर देखिए, द मदर एंड चिल्ड्रन, माँ और बच्चे, स्लीप यानी सोते हैं, in an inner corner, in यानी में, एन यानी एक, ए यानी भी एक होता है और एन यानी भी एक होता है, लेकिन यहाँ पे देखिए आई से स्टार्ट हो रहा है इसलिए एन लगाए हैं, ठीक है। इन एन इनर कॉर्नर सोते हैं, कहाँ पे, एन इनर कॉर्नर, एक इनर यानी होता है अंदर के कोने में, अंदर के कोने में, इन यानी में, अंदर, एक अंदर के कोने में सोते हैं। Of the house, of the house यानी घर के, ठीक है। तो इसे हम क्या बोल सकते हैं कि, अ, वो क्या करते हैं, माँ और बच्चे घर के कोने में सोते हैं, ऐसे भी बोल सकते हैं साधारण शब्दों में। लेकिन आपको एक एक वर्ड की मीनिंग बताए, इसे डिटेल में बताता हूँ, लेकिन नॉर्मली इसका मतलब यही है कि माँ और बच्चे घर के एक कोने में सोते हैं। In the centre of the house, in यानी में, द सेंटर, सेंटर यानी होता है बीच में, केंद्र बिंदु से मतलब सेंटर यानी बीच में, ऑफ द हाउस यानी घर के बीच में, is a fire place, is यानी है, क्या है, a fire place, fire place यानी आग जलाने की जगह, फायर यानी आग, प्लेस यानी जगह, यानी आग जलाने की एक जगह है। फायर बर्न्स देयर, आग जलती है वहाँ, देयर यानी वहाँ, फायर बर्न्स देयर, वहाँ आग जलती है, क्या होती है, वहाँ आग जलती है। तो ये भी आपका, अ, present perfect, sorry present indefinite tense है, जलता है, जलती है, खाता है, खाती है, ता है, ती है। इसलिए यहाँ पे आप देखें ज़्यादातर सिंपल सेंटेंस का ही यूज़ हो रहा है, मतलब present simple sentence, present indefinite जिसे कहा जाता है। फायर बर्न्स देयर, आग जलती है वहाँ। It is used for, it is used यानी इसका उपयोग किया जाता है, यूज़ यानी उपयोग किया जाता है, फॉर यानी के लिए, कुकिंग यानी कुक, आप सभी को पता है कुकिंग यानी खाना पकाना को कुकिंग बोलते हैं, खाने पकाने के लिए इसको उपयोग किया जाता है। और क्या क्या उपयोग किया जाता है, वार्मथ, वार्मथ यानी होता है इसे वार्मथ ऐसे पढ़ेंगे, वार्मथ यानी होता है गर्मी, खाना पकाने के लिए, गर्मी के लिए, एंड लाइट और रोशनी के लिए, लाइट यानी रोशनी। तो क्लियर हो गया, बीच में एक आग जलाने का जगह होता है और आग जलता है जो कि क्या काम आता है, खाना बनाने के लिए, गर्मी और उजाले के लिए, है ना। There are no windows, there are no windows यानी वहाँ कोई भी खिड़कियाँ नहीं है, वहाँ क्या है, कोई भी खिड़कियाँ नहीं है। In the Masai house, in यानी में, द मसाई हाउस, तो यहाँ तक क्लियर हो गया, मसाई हाउस में कोई भी खिड़कियाँ नहीं है। अब यहाँ पे देयर का मतलब वहाँ नहीं होगा, मैंने वही बताया कि देयर का यूज जब कोई सब्जेक्ट नहीं होता है कंप्लीट करने का, तो देयर का यूज़ करते हैं। There are, there are no windows in the Masai house, Masai house में कोई खिड़कियाँ नहीं होती, विंडोज खिड़कियाँ, विंडो बस होता तो एक खिड़की, विंडोज यानी खिड़कियाँ, तो मसाई हाउस में एक भी खिड़कियाँ नहीं होती, खिड़कियाँ नहीं होती। ओनली वन, केवल एक, ओपनिंग यानी खुला हुआ जगह होता है, is kept to let light, जो क्या रखता है, let light in, light in यानी उजाला अंदर आने के लिए एक जगह को हम वो वहाँ पे खुला रखते हैं ताकि वहाँ से क्या हो सके, उजाला अंदर आ सके। एंड स्मोक आउट, और स्मोक यानी धुआं, आउट यानी बाहर। तो क्लियर हो गया, केवल एक ही खुली जगह होती है जो उजाले, जहाँ से उजाला आ सके और धुआं बाहर निकल सके। तो इस प्रकार से उनका घर है। बस एक लाइन और बचा है, मतलब दो लाइन बचे, फिर आप आज की स्टोरी, मतलब ये जो आपका स्क्रिप्ट है वो यहाँ पे एंडिंग हो जाएगा। तो यहाँ तक क्लियर हो गया, बस इतना ही बचे हैं। अब यहाँ पे देखेंगे कैटल आर, कैटल यानी होता है आपका जो मैंने आपको बताया था जो जानवर होते हैं उसे कैटल कहा जाता है, मवेशी। आर यानी है, इज यानी है, आर यानी है, एक से ज़्यादा है इसलिए है। अब कैटल यानी पशु पक्षी, एक के बारे में बात नहीं हो रही है, बहुत लोग हैं मवेशी, इसलिए आर का यूज है। कैटल आर एन इम्पॉर्टेंट, तो जो मवेशी है वो क्या होते हैं, एक महत्वपूर्ण पार्ट, इंपॉर्टेंट पार्ट यानी महत्वपूर्ण हिस्सा of the Masai family, of यानी के द मसाई फैमिली यानी मसाई फैमिली के एक महत्वपूर्ण हिस्सा होते हैं वहाँ के मवेशी। ठीक है, मवेशी मसाई फैमिली के महत्वपूर्ण हिस्सा होते हैं। यंग काउस, इसे काउस पढ़ेंगे, काल्व्स, काल्वेस ऐसे नहीं पढ़ेंगे, काउस इसे बोलता हूँ। पहले एक बार वीडियो आप देख लिया करो, उसके बाद आप वहाँ पे जाएंगे साइड में तो बहुत ज़्यादा आपको फायदा होने वाला है। फिर आप जब दोबारा उसे देखोगे ना वहाँ पे, अरे यार सर क्या बताया था याद नहीं आ रहा है, या हो सकता है आपको याद आ जाए, तो वही आपको पता चलेगा कि आप अच्छे से पढ़े हैं कि नहीं पढ़े, आपको याद आ रहा है कि नहीं। नहीं आया तो कोई बात नहीं, वीडियो आप फिर से देख सकते हैं, क्या बड़ी बात है। यंग काउस यानी यंग यानी होता है युवा, यानी छोटे होते हैं, छोटे बछड़े, काउस यानी होता है बछड़े, गाय के बछड़े को, बच्चे को काउस कहा जाता है। एंड गोट्स और बकरियां, यानी छोटे छोटे बछड़े और बकरियां लिव यानी रहते हैं, मैंने वही बताया यहाँ पे वही चल रहा है।
In a special den, special den यानी क्या होता है, स्पेशल यानी होता है जिसे हम बोलते हैं ना अलग प्रकार का, बहुत ही स्पेशल, बहुत ही, जिसे हम बोल सकते हैं विशेष, विशेष। डेन यानी क्या होता है, डेन यानी क्या होता है, मान जिसे हम कहते हैं, मान आप सभी को पता है, जहाँ पे जैसे गुफा होता है ना उस टाइप को हम मांद भी कहते हैं, रहने की जगह। तो एक विशेष मांद में रहते हैं, इनसाइड द हाउस, घर के अंदर एक विशेष मांद में उन्हें रखा जाता है। दे ड्रिंक मिल्क, वे दूध पीते हैं, ड्रिंक यानी पीना, लेकिन यहाँ पे पीते हैं, ता है ती है, present indefinite tense. They drink milk, वे दूध पीते हैं। In a long vessel, in यानी में, अ लॉन्ग यानी लंबे, वेजल, वेजल यानी क्या होता है बर्तन, लंबे बर्तन में कॉल्ड जिसे कहा जाता है उसे कॉल्ड कहते हैं, जिसे क्या कहा जाता है, यहाँ पे उसका नाम लिखा हुआ है कैलाबैस, कैलाबैस, कैलाबैस जिसे हम, जिसे कहा जाता है वो लंबे बर्तन को। मेड फ्रॉम, मेड फ्रॉम यानी जो बना होता है, मेड फ्रॉम यानी जो बना होता है, किससे, फ्रॉम यानी से, किससे बना होता है, हॉलोड, हॉलोड यानी होता है खोखला, हॉलोड यानी खोखला, आउट यानी खोखला बाहर, बाहरी हिस्सा खोखला, जो बाहरी हिस्सा होता है किसका, गॉड, गॉड यानी क्या होता है, गॉड नहीं बोलना, गॉड ऐसे बोल रहा हूँ, गॉड यानी क्या होता है लौकी, गॉड ऐसे भी उसका उच्चारण करते हैं, लौकी को गॉड कहा जाता है, ठीक है, बॉटल गार्ड, बिटल गार्ड, ऐसे बहुत सारे सब्जियां होती है उसमें गार्ड लौकी को कहा जाता है। तो हॉलोड आउट गार्ड यानी जो लौकी का बाहर का भाग होता है, आउट यानी बाहर का भाग होता है जो खोखला होता है, जिसे खोखला करके बनाया जाता है कैलाबैस को, और वो सूखने के बाद ना वाकई में बहुत मजबूत होता है। मैं यहाँ छत्तीसगढ़ में रहता हूँ, तो यहाँ जो भी बस्तर जो है वहाँ पे आदिवासी जनजाति अभी भी है। तो जब स्पोर्ट्स वगैरह होता है, मैं टीचर हूँ तो उनकी ड्यू मतलब वो स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट करने आते हैं, तो बहुत सारी नई नई चीज़ देखने को मिलता है। तो हम हमने देखा था उनके पास, यहाँ पे उसे लौकी और इधर तुमा बोलते हैं, थोड़ा लौकी से बड़ा होता है गोल टाइप से, कई लोग उसे कद्दू बोल देते हैं, कुछ कुछ बोलते हैं, लेकिन कद्दू तो कुमड़ा को कहा जाता है। तो रखिया, तुमा इधर छत्तीसगढ़ी में इस प्रकार का यूज़ होता है। तो उसे सुखाकर, जी हाँ, सूखने के बाद इतना हार्ड रहता है ना, इतना मजबूत कि कुछ भी वहाँ पे पानी वानी बाहर से कोई भीगने वीगने का कोई डर नहीं है। और अंदर पानी डाल दो, मस्त ठंडा रहता है पानी, मस्त एकदम कूलिंग का काम करता है और ताज़ा रहता है पानी आपको, और उससे भी कुछ नहीं होता है और बहुत सालों तक चलता है, बहुत ही मजबूत होता है। तो वहाँ यहाँ भी ऐसी बनाते हैं ना ज़्यादातर आदिवासी जनजाति, कुछ जो प्राकृतिक, जो प्रकृति की चीज़ है उन्हीं का ही उपयोग करके बहुत ही अच्छी अच्छी चीज़ें बनाते हैं। कभी छत्तीसगढ़ आना होना तो आप ज़रूर बस्तर के साइड या दिल खुश हो जाएगा आपका। तो ये थी आज की आर्टिकल, और आप देखेंगे प्रेजेंट इनफिनिट टेंस का बहुत ज़्यादा यूज़ हुआ है, बहुत ही सिंपल आपको समझने को मिला, बहुत ही अच्छा अच्छा तरीका था। वर्ड का मीनिंग भी यहाँ पे लिखा हुआ है, क्या क्या मीनिंग है, ये ट्रेडिशनल यानी क्या होता है, following ideas of method that है एक्सेप्ट। तो यहाँ पे इतना लिखा हुआ है, तो मैंने आपको सीधा बताया ट्रेडिशनल का मतलब क्या होता है, पारंपरिक, परंपरा जो हमेशा चलते आ रहा है। प्लेन्स यानी देखिए large area of flat dry land, large area यानी बड़ा बड़ा हिस्सा ऑफ फ्लैट, फ्लैट यानी भी बताया था आपको प्लेन, ड्राई लैंड यानी सूखा जो ज़मीन होता है उसका फ्लैट हिस्सा, उस, उसे हम प्लेन्स कहते हैं। तो इस प्रकार से ये सभी आपको वहाँ पे आप मेरे आर्टिकल में मिल जाएगा। तो नीचे लिंक दूंगा आर्टिकल में। तो ये जो आपका, ये जो मैंने आर्टिकल यहाँ पे आपको पढ़ के बताया वीडियो में, उसका translation के साथ मैं वहाँ पे दे दूंगा, वहाँ जाइए प्रैक्टिस एक बार कर लीजिए, इसका लिंक नीचे दिया हुआ हूँ। यदि वीडियो पसंद आई हो, आज का क्लास पसंद है तो प्लीज़ लाइक शेयर जरूर कर देंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।